हेलो फेंड सॉग है का आप सभी का आपके अपने उटिव चनल टेक्टब्व एक automation in और आज की वीडियो में हम बात करेंगे गाउगं की वेटी उज्टना कि फार्म के बारे में कि इस गाउं की बेटी उजना में दोस्तों आपको कौन-कौन से फार्म जो है वो भरने पड़ते हैं और इसके बारे में इसमें लगबख 5-6 प्रपत्र जो है वो भरने होते हैं तो इनके सच्चाई के बारे में हम जानेंगे कि क्या इन 5-6 प्रपत्रों में से सभी की आवे सकता होती है या फिर सिर्फ एक ही प्रपत्र में आपका काम चल जाएगा तो चलिए बिना किसी दरीके वीडियो को सुरू करते हैं तो फेंड्स मेरे पास यहाँ पर गाओं की बेटी उजना फॉर्म के लगभग 5-5 प्रपत्र जितने भी प्रपत्र उसके आते हैं वो सभी प्रपत्र यहाँ पर मेरे पास है सबसे पहले मैं आपको प्रपत्र एक के बारे में बताता हूँ यहाँ पर प्रफत्र एक मैं आपको यहाँ पर सबसे पहले दिखाई देगा मद्ध प्रदेश आसन उच्छ विभाग और यहाँ पर गाउं की वेटी हो जिना आवेदन का प्रारूप आपको यहाँ पर दिखाई देगा और उसके बाद प्रती मुख कारपाला नदिकारी वाला ये फर्म दिखाई देगा फिर इसको कैसे भरना है इस सबको मैं डेटेल से बताँगा सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि कौन कौन से 4-5 प्रपत्र होते हैं सबसे पहला तो ये होगे हमारा प्रपत्र एक उसके बाद यहां पर यहां पर होगा प्रपत्र तीन और उसके बाद हमारे पास यहां पर है ये प्रपत्र चार और ये हमारे पास है प्रपत्र पांच प्रपत्र पांच और ये एक सरपंच का जो हो प्रमार पत्र की आपको इन प्रपत्र को आपको भरने की किसी को कोई जरूरत नहीं है यह प्रपत्र जो है आपको कहीं भी काम नहीं आने वाले है यहाँ पर आपको स्रिप यह प्रपत्र चार जो है वो काम आएगा आपको इस प्रपत्र चार को बस जो है वो अच्छी तरह से फिल कर लेना है ये प्रपत्र चार क्या है इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ देखे ये प्रपत्र नमर चार है ये प्रपत्र चार है यहाँ पर लिखा गुआ है चेहनित गाओं की बेटी का प्रमार पत्र है यहां पर यह आवेदक की आपको फोटो लगा देना है और यहां पर यहां से फॉर्म चालू होता है कि प्रमारित किया जाता है कि कुमारी यहां पर छात्रा का नाम यहां पर पिता का नाम यहां पर गाओं का नाम यहां पर विकास खंड का नाम यहां तैसिल का नाम यहां पर लिख देना है जिले का नाम उसके बाद के अंतरगा द्वारवी परिक्षा बर्स जिस बर्स में उसने बारवी की परिक्षा पास की आपको यहाँ पर वो बर्स लिख देना है में प्रथम सेंडी में उत्रिनर की है इन्हें स्कूल की चैन समिती द्वारा गाउं की बेटी के रूप में चैन किया जाता है इन्हें गाउं की बेटी के रूप में चैनित किया गया है और इन्हें गाउं की बेटी के नियम 2007 की कंडिका 1.672.4 के अनुसार इस योजना का ला कि जनपत पंचाज जाना है और आपको इसके साथ ओरिजनल 45 की मर्रेट के शाति पन्पनापट्र और साथ में आयो निवास पन्पन्पत लेके आपको साथ के पास जाना है और उसके बाद वहाँ करें चिक चाफ होंगे एहाँ पर आपने sale और उनके signature कर देंगे आपको अस्थान लग देना है उसके बाद जिसबी date को आप signature कराएंगे वो swim लग देंगे और 12th की स्बेंगे आप ने कितने मैं से कितना प्राप्त किय है भो लिखेंगे और आप अभी किस college में अभी पढ़ाई कर रहा है और किस सब्जेक्ट में पढ़ाई कर रहा है आपको वो सब कुछ यहां पर वो स्वेम लिख देंगे CEO साहब और यहां पर उनकी जो हो वो मुख कारपला नदिकारी जनपत पंचायत की यहां पर सेल और उनकी यहां पर सिगनेचर होंगे और उसके बाद यहां पर एक और सेल यहां पर लगेगी और यहां पर कुछ यह सेल लिखके देंगे तो आपको सिंपली करना कुछ नहीं है इस बाले प्रमाण पत्र को लेके आपको जाना है ओनलाइन दुकान वाले के पास और online सोब बाले इस प्रमाण पत्र को scan करके आपका गाओं की बेटी उजिना का form जो वो fill कर देंगे इसके साथ जो भी document लगेंगे आपको उनको साथ में ले जा लेना है और इसके अलावा आपको इसमें 5-6 जो प्रपत्र आते हैं तो इस तरह से आप गाओं की बेटी उजिना form के लिए आपको किसी भी प्रकार से परिसान नहीं होना है 5-6 प्रपत्रों को आपको फिल नहीं करना है आपका काम सिर्फ एक ही प्रपत्र में जन्पत पंचाइट की सियो साब का साइन आपको करवा लेना है इतना ही मैं यहां पर आपको सारे प्रपत्र देखा देता हूं यहां पर सबसे पहला प्रपत्र है कुछ को छोणने इस अभाले जब आप गाओं की ब dishonका फर्म मांगेंगे तो आपको चार-पॉनज प्र rap देंगे सबसे पहला प्रपत्र वो एक ये होता है उसके बाद दूसरा प्रपत्र ये होता है साला प्रमुक के हस्त अक्षर वाला की आपने बार वीग अक्षर जिस भी इसकुल पर पास किये हो वहाँ के प्रिंसिपल का सील और साइन का एक प्रपत्र होता है उसके बाद एक प्रपत्र ये जनपस सीयो वाला और एक यहां पर यह रहता है कि आप बर्तमान में जिस भी महाविद्याला में पड़ रहे हैं वहाँ के प्रचार का साइन तो यह भी नहीं लगेगा आपको शिफ आपको जनपस्यो वाला साइन वाला प्रपत्र ही लगेगा तो आज यह कहीं वीडियो के लगा मैंसे कमेंट क करके बताएएगा यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब लिजेगा ताकि आपको यह तरह के और भी वीडियो समय समय पर मिलते हैं